नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगा seven steps weight gain formula. मैं कोई थ्योरेटिकल बात नहीं करूंगा, बिल्कुल प्रैक्टिकल रिजल्ट्स पे आधारित सात ऐसे कदम उठाने की सलाह दूंगा जिससे संभवतः आप बहुत आसानी से वेट गेन कर पाएंगे। एक्चुअली मेरे कई ऐसे क्लाइंट्स होते हैं जिनका बॉडी वेट कम होता है और उन लोगों ने वेट गेन के लिए जो स्टेप्स लिए जिससे उनको काफ़ी फ़ायदा हुआ, उन्हीं में से सात इंपॉर्टेंट स्टेप्स मैं आज आपको बताने वाला हूँ। आज मैंने जैसा बताया आपने उसका पालन किया तो I am quite confident कि अगर आप भी अंडरवेट हैं, चाहे कोई भी कारण हो आपका अंडरवेट होने का, तो आपकी ये समस्या जल्द ही सुलझ जाएगी। अगर फैक्ट्स की बात करें तो भारत में लगभग 20% पुरुष और 23% महिलाएं अंडरवेट हैं। अगर कारण की बात करें तो लो बॉडी वेट होने के कई कारण होते हैं, जैसे कि genetics, poor nutrient absorption, metabolic rate का ज़रूरत से ज़्यादा हाई होना, पर डे एनर्जी के एक्सपेंडिचर का ज़्यादा होना, भोजन की कमी मतलब कि गरीबी की वजह से, एडिक्शंस, मेडिसिन्स, फिजिकल या मेंटल इलनेस, नेचुरल हंगर की कमी। ये लिस्ट बहुत लंबी है, पर मेरी समझ से इन कारणों को डिस्कस करके कुछ नहीं होगा। If you do the right things, right things will happen to you and weight gain shall no longer be a challenge. इसलिए प्रॉब्लम या उसका रीजंस को डिस्कस करके टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। मैं सीधा आपको बता देता हूं कि what are the right things. So here is the seven steps weight gain formula. आपके अंडरवेट होने का चाहे कोई भी रीजन हो, ये सात स्टेप्स वेट गेन फॉर्मूला हर किसी के लिए काम करता है। ऐसा मैंने अपने क्लाइंट्स के साथ अनुभव किया है। बिल्कुल प्रैक्टिकल बात मैं करूंगा, थ्योरेटिकल ज्ञान नहीं बांटूंगा। स्टेप नंबर वन, अगर आप अंडरवेट हैं तो सबसे पहला कदम जो आपको लेना चाहिए वो ये है कि रोज सुबह खाली पेट में आपको एक ग्लास या 300 ml ash gourd juice पीना चाहिए, यानी कि सफ़ेद पेठे का रस। इसमें कुछ मिलाना नहीं है और इस जूस को रोज सिप ले लेके धीरे धीरे 10 मिनट में पीना है फॉर बेटर अब्जॉर्प्शन। अगर आप डेली इस जूस को पीते हैं तो इससे आपका इंटेस्टाइन अच्छी तरह से साफ हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि आपके बॉडी की न्यूट्रिएंट अब्जॉर्प्शन कैपेसिटी बढ़ जाएगी। ऐसा समझ लीजिए कि बॉडी की न्यूट्रिएंट अब्जॉर्प्शन कैपेसिटी या शरीर के पोषक तत्वों को सोखने की क्षमता डबल हो जाएगी, दोगुनी हो जाएगी। कहते हैं ना, खाना तो इतना सारा खाते हैं पर खाना शरीर को लगता नहीं है, वो अब लगने लगेगा। ऐश गार्ड जूस को रोज़ पीने के और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। I will strongly recommend कि आप ऐश गार्ड जूस वाला वीडियो एक बार ज़रूर देखिए। इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें मैंने काफ़ी डिटेल्स में ऐश गार्ड जूस के बेनिफिट्स बताए हैं और इसको बनाने की विधि भी बताई है।
स्टेप नंबर टू, दूसरा कदम है कोकोनट वाटर। नारियल पानी में बहुत सारे मिनरल्स पर्याप्त मात्रा में होते हैं, इसलिए नारियल पानी को फ्लूइड ऑफ लाइफ भी कहा जाता है। आपको एक नारियल पानी रोज पीना चाहिए। इसे भी आपको सिप ले लेकर धीरे धीरे पीना चाहिए, अगेन फॉर बेटर अब्जॉर्प्शन। अच्छा, किस टाइम नारियल पानी लेना बेस्ट रहेगा? दोपहर के भोजन के एक घंटे के बाद नारियल पानी पीना वेट गेन के लिए सबसे अच्छा होता है। अगर आप लंच के एक घंटे के बाद नियमित रूप से नारियल पानी पीते हैं तो इससे बहुत जल्द आपके बॉडी का मेटाबॉलिक रेट नियंत्रित होता है। अक्सर ऐसा पाया गया है कि जिन लोगों का बॉडी वेट कम होता है उनका मेटाबॉलिज्म ज़रूरत से ज़्यादा फास्ट होता है। Regular consumption of coconut water can slow down metabolism, जो कि आपके लिए अच्छी बात है अगर आप वेट गेन करना चाहते हैं। नारियल पानी में ये खास बात होती है कि ये बॉडी के मेटाबॉलिज्म को करेक्ट करता है। इसका मतलब कि अगर आप अंडरवेट हैं और आपका मेटाबॉलिज्म फास्ट है तो ये आपके मेटाबॉलिज्म को स्लो डाउन करेगा और वेट गेन करने में मदद करेगा। और अगर आप ओवरवेट हैं और आपका मेटाबॉलिज्म स्लो है तो ये आपके मेटाबॉलिक रेट को बढ़ाएगा और वेट लॉस में मदद करेगा। कोकोनट वाटर के ऊपर एक video है मेरी जिसमें मैंने नारियल पानी से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी बताई है। आपको एक बार इस video को भी देखना चाहिए। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में आ, मिल जाएगा। स्टेप नंबर थ्री, वजन बढ़ाने के लिए जो तीसरा कदम है वो है प्रोटीन के लिए। अगर बॉडी मास गेन करना है तो आपको डेली रिक्वायर्ड प्रोटीन चाहिए ही चाहिए, और प्रोटीन का सबसे अच्छा नेचुरल सोर्स है दाल। ज़्यादा नहीं खाना है, बस एक कटोरी मिट्टी के बर्तन में पकी दाल खाने से डेली रिक्वायर्ड प्रोटीन भी फुलफिल हो जाएगा और आपका वेट गेन जर्नी को काफ़ी फ्यूल मिलेगा। इस एक कटोरी दाल को आप लंच में शामिल करेंगे तो सबसे अच्छा रहेगा। एक video में मैंने आपको बताया था कि मिट्टी के बर्तन में या फिर ओपन पैन में पकाई गई दाल से आपको प्रेशर कुकर की दाल की तुलना में सात गुना अधिक प्रोटीन मिलता है। अगर वो video आपने नहीं देखा है तो आई स्ट्रांगली रिकमेंड कि उस video को एक बार आप ज़रूर देख लीजिए। उस video का लिंक भी आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्टेप नंबर फोर, वेट गेन के लिए चौथा कदम जो आपको उठाना चाहिए वो है मूंग का भरता। इससे दो चीज़ें होंगी। पहला तो ये कि जब आप मूंग का भरता या मूंग का चोखा रोज़ खाएंगे तो इससे रोज़ आपका पेट साफ होगा और नेचुरल हंगर बढ़ेगी। जब भूख ठीक से लगेगी तो आप भोजन भी ठीक से कर पाएंगे, जिससे वेट गेन में काफ़ी मदद मिलेगी। और दूसरा ये कि मूंग में ईजिली डाइजेस्टेबल प्रोटीन्स होते हैं, तो इससे भी आपकी डेली प्रोटीन की रिक्वायरमेंट काफ़ी हद तक पूरी होगी। एक कटोरी मूंग का भरता आप रोज़ डिनर में इंक्लूड करेंगे तो बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। कॉन्स्टिपेशन वाले video में मैंने मूंग का भरता या मूंग का चोखा बनाने की विधि बताई है। अगर आपने ये video नहीं देखा है तो देख लीजिएगा कि इसको कैसे बनाना है। इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। अच्छी बात यह है कि इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है और आप इसको रोज़ खा सकते हैं। स्टेप नंबर फाइव, पांचवा कदम है बनाना शेक। एक बनाना शेक मैं लगभग अपने हर क्लाइंट को बताता हूँ, जो कि एक non dairy non sugar fruit shake होता है और न्यूट्रिशन के रिस्पेक्ट में ये काफ़ी रिच होता है। बॉडी वेट मेंटेन करने के लिए या बॉडी मास बढ़ाने में ये काफ़ी कारगर है, जैसा कि मुझे मेरे क्लाइंट्स फीडबैक देते हैं। इस बनाना शेक को शाम के टाइम एक ग्लास बनाकर पीना है, अगेन सिप बाय सिप पीना है फॉर बेटर अब्जॉर्प्शन। इसको बनाने की विधि मैं आपको अभी बता देता हूँ। इसमें ना तो चीनी डालते हैं ना ही दूध। 12 से 15 बादाम यानी कि आमंड्स और एक अखरोट यानी कि वॉलनट, मतलब दो टुकड़ा अखरोट लेना है। इनको पानी में डालकर 6 से 7 घंटे छोड़ दीजिए। शाम को अगर बनाना शेक बनाना है तो सुबह आप बादाम और अखरोट को भिगो सकते हैं। फिर बादाम को छील लीजिए, अखरोट के छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए और मिक्सी में डाल दीजिए। एक कप पानी लीजिए और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए मिक्सी में पीस लीजिए। मतलब एक कप पानी और बादाम और अखरोट को मिक्सी में पीस लेना है। अब इसमें 2 से 3 चम्मच शहद डालिए, एक केला काट कर डाल दीजिए और दोबारा अच्छी तरह पीस लीजिए। इससे एक ग्लास बनाना शेक बन जाएगा। रोज शाम के टाइम इसको धीरे-धीरे सिप ले लेके पीना है। स्टेप नंबर 6, छठा कदम है कार्बोहाइड्रेट्स के लिए। कार्बोहाइड्रेट्स की पर्याप्त मात्रा को वेट गेन के लिए सुनिश्चित करने का मेरी समझ से सबसे अच्छा तरीका होता है आलू। 2 से 3 आलू उबालिए, थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसको छील लीजिए और छोटे-छोटे टुकड़े भी कर लीजिए। इसमें टेस्ट के हिसाब से थोड़ा नमक, थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च और थोड़ा नींबू का रस मिलाइए और खा लीजिए। इसको आप बनाना शेक पीने के बीस, बीस मिनट के बाद खा, खाएंगे तो सबसे अच्छा रहेगा। लेकिन आप चाहें तो इसको लंच या डिनर में भी इंक्लूड कर सकते हैं। अगर आप पूछेंगे कि क्या उबले हुए आलू में तड़का लगा के खा सकते हैं या चोखा बनाकर प्याज मिला के खा सकते हैं, तो मैं कहूँगा कि अगर वेट गेन करना है तो कोई तड़का नहीं लगाना चाहिए और सिर्फ नमक, काली मिर्च और नींबू मिलाकर खा लेना चाहिए। रोज़ खाना चाहिए। इससे आपको पर्याप्त कार्बोहाइड्रेट्स मिलेंगे और ये आपको काफ़ी एनर्जेटिक भी रखेगा। स्टेप नंबर 7, वेट गेन के लिए जो सातवां कदम है वो एक छोटी सी लाइफस्टाइल एडवाइस है, लेकिन काफ़ी इफेक्टिव है। ये पानी पीने के बारे में है।
भोजन करते समय, चाहे वो ब्रेकफास्ट हो, लंच हो या फिर डिनर हो, भोजन करते समय आपको पानी नहीं पीना चाहिए। थोड़ा पानी पी सकते हैं, लगभग 30 से 50 एम एल, लेकिन हो सके तो भोजन करते वक्त बिल्कुल पानी ना पिएं। भोजन करने के एक घंटे के बाद आपको पानी पीना चाहिए। इससे डाइजेस्टिव सिस्टम हेल्दी रहता है, एसिडिटी नहीं होती है और भोजन शरीर को लगता है। स्टेप टू में जो मैंने कोकोनट वाटर पीने को बोला है वो लंच के एक घंटे के बाद पीने बोला है। तो वहाँ भी इस रूल को अप्लाई करिए कि लंच करते वक्त पानी नहीं पीना है, फिर एक घंटे के बाद सिप बाय सिप नारियल पानी पीना है और फिर जब जब प्यास लगे और जितनी प्यास हो तब तब उतना पानी पी सकते हैं। You should listen to your body and give it water whenever it is asking for it. यहाँ पर मैं आपको दो वीडियोस देखने की सलाह दूंगा जिनमें मैंने डिटेल्स में पानी पीने के ऊपर बात की है। इन दोनों वीडियोस के लिंक्स भी आपको इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो ये है seven steps weight gain formula जो कि टेस्टेड है और हाईली इफेक्टिव भी है। इस सेवन स्टेप प्रोटोकॉल को आप अपनी डेली लाइफ में इंप्लीमेंट करेंगे तो मैं काफ़ी कॉन्फिडेंटली कह सकता हूं कि 95% चांस है कि बहुत जल्द आप अपना नॉर्मल बॉडी वेट और हेल्दी बीएमआई तक पहुंच ही जाएंगे। अच्छा, मैंने बोला 95% चांस है तो बाकी का 5% कहाँ गया? देखिए, कुछ केसेस में आ, मैंने देखा है आ, केवल 5% केसेस में ऐसा होता है, मतलब 20 में से एक के साथ ऐसा होगा कि इस सेवन स्टेप प्रोटोकॉल को अप्लाई करने के बावजूद वेट गेन नहीं हो पाता है। इसका एक ही रीज़न होता है कि उन लोगों की नेचुरल हंगर वापस नहीं आ पाती है और इसका रूट कॉज होता है हाई सेरेब्रल एक्टिविटीज़। मतलब कुछ लोगों का ब्रेन ज़रूरत से ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करता है और इनको भूख कम लगती है, जिसकी वजह से वो वेट पुट ऑन नहीं कर पाते हैं। लेकिन अच्छी खबर यह है कि इसका भी उपाय है। एक आयुर्वेदिक रेमेडी है जिसको आपको एज स्टेप एट अप्लाई कर देना है। हेल्थ अप नाम का एक आयुर्वेदिक कैप्सूल है, ये 100% आयुर्वेदिक होता है और बिल्कुल सेफ है। कोई साइड इफेक्ट्स तो मुझे आज तक किसी ने रिपोर्ट नहीं की है। एक कैप्सूल सुबह के नाश्ते के बाद और एक कैप्सूल रात के भोजन के बाद, बस इतना करना है। और इससे भूख जो लगती है वो इतनी लगती है, लोग मुझे बताते हैं इसके बारे में कि सामने जो कुछ भी आ जाए आप उसको तुरंत चबा जाना चाहते हैं। तो 5% केसेस में अगर सेवन स्टेप प्रोटोकॉल से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो बतौर आठवां कदम हेल्थ अप कैप्सूल की आयुर्वेदिक रेमेडी को अप्लाई करिए, आपको रिजल्ट्स ज़रूर मिलेंगे। अच्छा, अब आप पूछेंगे कि पहले दिन से ही स्टेप अप कैप्सूल ले सकते हैं क्या? जी बिल्कुल लिया जा सकता है। ये भूख बढ़ाने की आयुर्वेदिक दवा है, लेकिन मेरी सलाह यही है कि मेडिसिन तो मेडिसिन ही होती है, चाहे एलोपैथिक हो या आयुर्वेदिक हो। इसलिए मेरी सलाह यही रहेगी कि सेवन स्टेप प्रोटोकॉल को पहले अप्लाई करना चाहिए और ज़रूरत पड़, पड़ने पर ही कोई दवा लेनी चाहिए। लेकिन डे वन से आप इस आयुर्वेदिक कैप्सूल को लेना चाहें तो ले सकते हैं, if you are not so religious about medicine. Step up capsule आपको अमेजॉन या फ्लिपकार्ट जैसे ऑनलाइन स्टोर पे मिल जाता है। तो उम्मीद है आज की बात आपको समझ में आई, और अगर आप underweight हैं तो ज़रूर इस सेवन स्टेप प्रोटोकॉल को अप्लाई करके देखिए और वापस आकर मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। काफ़ी टाइम से मुझे लोग कमेंट्स में लिखकर वेट गेन पर वीडियो बनाने को कह रहे थे। उम्मीद है इससे उनकी समस्या सरलता से सुलझ जाएगी। कोई सवाल हो तो कमेंट्स में लिखकर ज़रूर पूछ लीजिएगा। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, एंजॉय लाइफ। नमस्कार।